दोस्तों मुकेश अम्बानी आज भारत के ही नहीं बलिक पूरी दुनिया के एक बहुत ही चर्चित व्यक्ती हैं और उसका मुख्य कारण है मुकेश अम्बानी की बेश शुमार दौलत मगर दोस्तों जिस व्यक्ति के पास इतना सारा पैसा होता है वे अपना पैसा कहां कहां खर्च करते हैं क्या आप इसके बारे में सोच सकते हैं अगर नहीं तो चलिए दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगी कि आखिर मुकेश अंबानी और उनका परिवार इ अकरीबन 609 कर दिन रात काम करते हैं जिनकी सेलरी की बात की जाए तो किसी सरकारी बड़े अफसर से कई गुना जादा होगी मुकेश अंबानी के पास लगजरी गाड़ियों का काफिला तो है ही साथ ही इनके पास तीन प्राइवेट जेट प्रेन भी मौजूद हैं जिसके अंदर कई लगजरी सुबधाएं भी मौजूद हैं इन जेट्स की कीमत लगबग 2,000 करोड रुपे से भी जादा है मुकेश अंबानी के पास दुनिया का सबसे महगा प्राइवेट यॉर्च भी है जिसे पानी पर तेरता महल कहना कुछ गलत नहीं होगा क्योंकि इस यॉर्च में वे सबी सुबधाएं मौजूद हैं जोके एक आलिशान महल में होती हैं इस यॉर्च की कीमत लगबग 7 मुकेश अंबानी के छोटे बेटे अनंत अंबानी को अध्यात्म से बहुत ही लगाव है इसलिए उन्होंने 2012 में तुरुपती बालाजी मंदिर में एक सफेध हाथी दान दिया था जिससे सीधे थाईलेंड से इंपोर्ट किया गया था मुकेश अंबानी की पत्नी नीता अ के पत्रोड रुपए का है مुकेश अंबानी के जीओ को लांच करने से पहले भारत में इंटरनेट की सुधा बहुत ही कम लोगों के पास थी मगर जीओए अमबानी पूरे भारत के लोगों तक एक साल में फ्री इंटरनेट पहुचाया जिसके लिए उन्होंने दो लागर क 50,000 परोड रुपए का खर्चा किया धाले में मुकेश अमबानी ने अपनी बीटी ईशा अमबानी की शादी में इतने पैसे खर्च किये जिसके कारण यह शादी भारत की सबसे महेंगी शादियों की लिस्ट में सबसे आगे निकल गई मुकेश अम्बानी का एक स्कूल भी है जिसका नाम धीरु भाई अम्बानी इंटरनेशनल स्कूल है जो भारत के टॉप 10 महेंगे स्कूलों के लिस्ट में आता है इसकूल में फिल्म स्टार और बहुत ही अमीर व्यक्तियों के बच्चे पढ़ते हैं मगर इसकूल में एडमिशन लेने के लिए बच्चे को टेस्ट क्लियर करना ज़रूरी होता है फिर चाहे वे कितने भी अमीर परिवार्द से संबन रखता हो लेकिन उसी टेस्ट क्लियर कर करते हैं मुकेश अमबानी की नेट वर्ड 44.4 billion American dollar है इस प्रकार मुकेश अमबानी और उनका परिवार अपने कामों की वज़ा से पूरी दुनिया में famous है दोस्तों आप क्या कहेंगे क्या मुकेश अमबानी को अपना फैसा कहीं और भी लगाना चाहिए जिसके कारण भारत और भारत में रहने वाले लोगों का भला हो सके अपनी राय हमें कमेंट करके जुरू बताएं वीडियो को लाइक करना ना भूले और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब सरू कर लें